कोरोना VACCINE के मामले में क्या अपडेट है ये पूरी दुनिया जानना चाहती है, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसा संतोषजनक अपडेट दुनिया को नहीं मिला है जो उनको राहत दे। फिलहाल एक खबर है, ये खबर कोरोना से रिलेटेड है, VACCINE से रिलेटेड नहीं है, लेकिन ये आपको राहत दे सकती है। अब कोरोना के टेस्ट आप घर बैठे कर सकते हैं और मात्र 30 मिनट में आपको रिजल्ट भी मिल जाएगा। ये काम अमेरिका में हुआ है। नमस्कार, मैं Prabhat Ranjan Mishra और आप देख रहे हैं Nation Live. अमेरिका के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि यूएसएफडीए ने मंगलवार को कहा कि उसने पहली सेल्फ कोविड टेस्ट किट को मंजूरी दे दी है। इस किट के जरिए घर पर ही कोरोना की टेस्ट किए जा सकते हैं और इससे मात्र 30 मिनट में रिजल्ट मिल जाता है। यूएसएफडीए की ओर से जारी बयान में कहा गया कि सिंगल यूज टेस्ट किट का निर्माण ल्यूक्री हेल्थ ने किया है। इसका इस्तेमाल इमरजेंसी में किया जा सकता है। इस किट के जरिए खुद नाक में स्वाब सैंपल लेकर टेस्ट किया जा सकता है। यूएसएफडीए के मुताबिक 14 साल या इससे बड़े लोग इस किट के जरिए कोरोना का टेस्ट कर सकते हैं। यूएसएफडीए के कमिश्नर स्टीफन हॉर्न ने कहा कि अभी तक घर जाकर कोविड 19 टेस्ट का सैंपल लिए जाने की अनुमति थी, जिसका रिजल्ट बाद में आता था। यह पहली ऐसी किट है जिसका इस्तेमाल खुद किया जा सकता है और यह घर पर ही रिजल्ट दे देती है। यूएसएफडीए ने कहा है कि इस किट का इस्तेमाल अस्पतालों में भी किया जा सकता है, लेकिन 14 साल से कम उम्र के लोगों के टेस्ट के लिए सैंपल कोई हेल्थ वर्कर ही लेगा। अमेरिका ने सभी नागरिकों के टीकाकरण की योजना पर काम कर दिया है। ये VACCINE से रिलेटेड खबर है। अगले महीने से ही अभियान शुरू हो जाएगा और उम्मीद जताई जा रही है कि दिसंबर अंत तक करीब 2 करोड़ लोगों को टीका लग सकता है। अप्रैल तक वहां VACCINE के 70 करोड़ डोज तैयार हो जाएंगे। इस लिहाज से अमेरिका के सभी नागरिकों को टीका दिए जाने का काम अप्रैल से जुलाई के बीच पूरा होगा। मॉडर्ना और फाइजर ने जो VACCINE तैयार की है उसकी 2 डोज एक व्यक्ति को लगनी है। और अमेरिका से आ रही ये खबर पूरी दुनिया के लिए अच्छे संकेत हैं। इस बीमारी ने करोड़ों लोगों को इफ़ेक्ट किया है, लाखों लोगों की जान ली है और अर्थव्यवस्था पर जो चोट दी है उसके तो क्या कहने। ज़रूरी है कि जल्द से जल्द इस VACCINE का निर्माण हो और लोगों तक उसको ढंग से पहुंचाया जा सके, ताकि पूरा विश्व इस वैश्विक महामारी से बच सके। इस मामले पर जो भी अपडेट्स होंगी Nation Live आप तक पहुंचाता रहेगा। देश और दुनिया की सभी बड़ी खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें Nation Live. धन्यवाद।